रेशमी चींटी, फॉर्मिका फुस्का, जो पूरे यूरोप में पाई जाने वाली एक सामान्य प्रजाति है, को मूत्र में स्तन कैंसर की गंध की पहचान करना सिखाया जा सकता है। Proceedings of the Royal Society B में इस साल प्रकाशित फ्रांस में यूनिवर्सिटी सोरबोन पेरिस नॉर्थ के शोध से पता चलता है कि चींटियाँ स्वस्थ चूहों व मानव स्तन कैंसर वाले चूहों से प्राप्त मूत्र की गंध के बीच अंतर करना सीख सकती हैं। चींटियाँ और अन्य जानवर विभिन्न वाष्पशील कार्बनिक यौगिकों या वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड से गंध को पहचान लेती हैं। ये रसायन विभिन्न तरीकों से उत्पन्न होते हैं और सांस छोड़ते हुए और पसीने, मूत्र और रक्त में पाए जा सकते हैं। रोग हमारे द्वारा उत्सर्जित Vocs को बदल सकते हैं, जिसके परिणामस्वरूप एक अलग गंध आती है। कैंसर के नमूने के पास एक चीनी रिवार्ड या इनाम के रूप में रखने पर चींटियों ने उस गंध की तलाश करना सीखा, एक प्रक्रिया जिसे ऑपरेशनल कंडीशनिंग कहा जाता है। हम चींटियों की तेजी से हैरान थे। केवल 10 मिनट में एक चींटी को प्रशिक्षित किया जा सकता है। वैज्ञानिकों ने चींटियों को प्रशिक्षित करने के बाद ट्यूमर और स्वस्थ चूहों के मूत्र के नमूनों के साथ एक पेट्री डिश में रखा। उन्होंने कैंसर के नमूनों के साथ 20 प्रतिशत अधिक समय बिताया। चींटियाँ उन रसायनों को सूंघती हैं जो उनके एंटीना पर घ्राण रिसेप्टर्स के साथ गंध बनाते हैं।